जय माता की। कैसे हो दोस्तों? आशा करते हैं आप अच्छे से ही होंगे। तो देखिए, शारदीय navratri जो है शुरू हो चुके हैं और माता का हमारे यहाँ आगमन हो चुका है। तो आज था पहला नवरात्रा, कल है दूसरा नवरात्रा। तो आप जैसे जो अचूक उपाय है navratri के, वो कुछ कर सकते हैं जिनका हमें बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जो है फल मिलता है अगर हम इन उपायों को करें। तो उपाय तो छोटे-छोटे होते हैं, लेकिन उनका प्रभाव बहुत बड़ा होता है। हमारी जैसी तैसी मनोकामना है जो पूरी नहीं हो रही है, या हमारे घर में लड़ाई झगड़ा बहुत रहता है, हमें लड़ाई झगड़ा शांत करवाना है, रिश्तों में आपस में जो है प्यार नहीं है, चाहे कोई रिश्ता हो, भाई बहन का हो, पति पत्नी का हो, या सास बहू किसका भी रिश्ता हो, तो उसमें भी प्यार नहीं है, तो उसके लिए हम कुछ उपाय कर सकते हैं।
बताओ जी अभी तो यही सब है, इसको बंद करो फिर। हाँ।
तो देखिए उपाय क्या है, हमें ले लेनी है थोड़ी सी दही, एक कटोरी छोट दही अपने हिसाब से ले सकते हैं, और एक लोटा जल ले लेना है, और जल में हमें कुछ नहीं डालना है और सीधे चला जाना है महादेव के मंदिर में। और वहाँ क्या करना है, शिवलिंग के पीछे खड़े होकर दाएँ हमारा मुख जो है वो होना चाहिए नॉर्थ की ओर, उत्तर की ओर होना चाहिए। और फिर हमें क्या करना है, जो हमने दही ली है वो माता का शिवलिंग के ऊपर जो माता का हस्तकमल होता है, तो वहाँ पर अच्छे से मल देनी है चारों ओर शिवलिंग शिवलिंग के हस्तकमल पर।
एक मिनट मैं भी तो ले लूँ।
उसके बाद क्या करना है, उसे मलने के बाद माता रानी से प्रार्थना करनी है, जो भी हमारी प्रार्थना है कि जो भी मनोकामना लेकर हम गए हैं, तो वो सब माता के सम्मुख कह देनी है। और इसके बाद हमें फिर उसके बाद आशुतोष भगवान का नाम लेते हुए वो सारा का सारा जल उसके ऊपर माता रानी के हस्तकमल पर जो हम एक लोटा जल अलग से लेकर गए थे तांबे के लोटे में, वो सारा जल हमें माता के हस्तकमल पर ही सारा चढ़ा देना है। और इस तरह करके हमें अपने घर वापस आ जाना है। तो देखिए आपकी मनोकामना कितनी जल्दी पूरी होगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। और आपकी सारी मनोकामना जो सालों बरसों से पूरी नहीं हो रही थी, आपकी मनोकामना देखते ही देखते पूरी होगी और माता रानी की कृपा आप पर बनी रहेगी।
हाँ ये तो बताओ जी अभी तो यही सब है, इसको बंद करो फिर। हाँ।
तो जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, लाइक कमेंट और शेयर भी कर लें। तो इसलिए हम इस उपाय को हमें ज़रूर करना चाहिए। और दूसरा उपाय पूज्य गुरुदेव जी ने बताया है मक्खन का, इसे पहले भी बताया था। तो ये भी है लड़ाई झगड़ा शांत कराने का तो है ही है ये उपाय, और अपने जो संबंध है उनमें प्रेम बढ़ाने का भी है, चाहे वो परिवार में कोई भी संबंध हो, दरानी जेठानी का हो, सास बहू का हो, पति पत्नी का हो, तो उसमें लड़ाई झगड़े को शांत कराकर ये उपाय क्या है, परिवार में प्यार मोहब्बत भी लाता है। तो इसमें क्या करना है हमें, मक्खन में क्या, मक्खन का उपाय है, तो उसके लिए क्या करना है, हमें थोड़ा सा मक्खन लेकर और एक लोटा जल लेकर शिवलिंग के मंदिर में मंदिर में शिव जी के पहुंच जाना है। और शिवलिंग के पीछे खड़े होकर इसे मक्खन को भी हमें जो शिवलिंग है ऊपर का, उसमें अच्छे तरह से लगा देना है। और लगाने के बाद हमें अगर शहद हम लेकर आए तो शहद भी लगा सकते हैं, नहीं तो मक्खन ही लगाएँ। और वैसे शहद इसमें ले आए तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो शहद और मक्खन दोनों लग जाएँगे। शहद से क्या होता है, संबंधों में मिठास बनती है, तो शहद भी आप ज़रूर ले आए। तो वो भी जैसे हमने शिवलिंग के ऊपर लगाया अच्छी तरह से मक्खन और शहद, तो इस तरह से ही हम अपनी मनोकामना बोले, जो हमारी मनोकामना है, अपने गोत्र, अपना कुल और कौन से हम शारदीय navratri में ये उपाय कर रहे हैं वो भी बोल दें। और उसके बाद अच्छे तरह से लेपन करने के बाद जो हम एक लोटे तांबे के लोटे में जल लाए थे, वो हम इसे शिवलिंग पर अच्छे से चढ़ा दें और उसमें से थोड़ा सा जल जलाधारी में से रोक लें और ज़रा सा जल रोक लें। उसके बाद उस जल को लेकर घर आ जाएं और उस व्यक्ति के साथ जिसके साथ आपके संबंध सही नहीं है तो उसके ऊपर छींट दें। अगर छींट नहीं दे सकते तो घर के चारों कोनों में अच्छे तरह से छींट दें। इससे क्या होगा, धीरे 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 आपके संबंधों में मधुरता बनने लगेगी और जो व्यक्ति घर में ज़्यादा लड़ाई झगड़ा कर रहा था या आप जिससे आपकी नहीं बन रही थी तो उसके भी संबंध आपके साथ मधुर होंगे। तो ये बहुत ही अच्छे उपाय है पूज्य गुरुदेव जी का। तो प्लीज़ अगर आपको ये अच्छा लगा हो मेरे ये उपाय तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक, कमेंट और शेयर भी करें। जय माता की।
जातं।